नमस्ते फ्रेंड्स, gardening with Vandana में आपका स्वागत है। आज आपको जो मेरे winter plants हैं उनको दिखाऊंगी कि वे अभी भी चल रहे हैं, बिल्कुल भी मतलब थोड़ी मुरझाए हैं, लेकिन ये है कि बिल्कुल भी पुराने नहीं हुए हैं। तो सबसे पहले ये शुरुआत करती हूँ मैं जेरेनियम से। जेरेनियम का देखिए मेरे पास फ्रेंड्स चार पांच प्लांट थे और सभी रेड कलर के थे और एक केवल ऑरेंज कलर का था, वो टेरेस पे है, वो थोड़ा सूख गया है क्योंकि उसे मैं नीचे ही नहीं ले आ पाई। पानी तो रोज़ पड़ता है लेकिन इतनी तेज़ धूप हो रही है कि ये धूप में रहने वाला इतना पौधा नहीं है कि इसको थोड़ा सा एक दो घंटे की धूप मिले तो भी ये चलता है। पूरे दिन की धूप की में ये थोड़ा सूखता है। तो वो वाला प्लांट तो सूख रहा है, लेकिन ये है कि ये देखिए इसमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और थोड़े-थोड़े इसके जो फूल हैं ये सूख रहे हैं अब धीरे-धीरे करके, लेकिन ये है कि कलियां बनना अभी भी देखिए जारी हैं। तो मैंने इसे हटाया नहीं है और ये लगभग अभी लगता है कि ये पूरा चलेगा, अभी पंद्रह बीस दिन तो और चलेगा ही। इसके साथ ही साथ ये पेपर फ्लावर जो मेरे यहाँ हैं ये भी बहुत अच्छे से देखिए खिल रहे हैं। इसके कुछ प्लांट मैंने अलग रख दिए हैं, अभी उसको भी दिखाऊंगी। लेकिन ये देखिए ये पेपर फ्लावर कितने अच्छे लग रहे हैं, तो इन्हें हटाने का ही मन नहीं हुआ कि समर में इसको क्या हटाऊं। तो ये plants चल जाते हैं, अप्रैल में पूरे चलेंगे ये अच्छे से। और ये गजानिया देखिए अभी भी इसमें खूब फ्लावरिंग हो रही है। अभी आपको आ, मैं आ, अपने जहाँ वेजिटेबल्स लगाती हूँ वहाँ ले चलूँगी तो आपको पूरा गजानिया दिखाऊँगी। और यहाँ जो अभी ग्राउंड में है इन्हें आप देखिए ये कितने अच्छे से अभी भी चल रहे हैं। और ये जो सूखे फूल हैं ये अब मैं नहीं हटा रही थी, लेकिन ये है कि लगता है कि अभी ये चलेंगे इसलिए इसे हटाना ही पड़ेगा। ये देखिए फ्रेंड्स ये डॉग फ्लावर अभी भी चल रहे हैं, बहुत छोटे से पॉट में है, लेकिन ये है कि सुबह शाम इसमें पानी मिल जाने की वजह से। और ये वाला अब थोड़ा सूख रहा है, लेकिन ये है कि देखिए अभी भी इसमें ये देखिए नई ताज़ी कलियां बन रही हैं और इसे मैंने बीज बनने के लिए छोड़ दिया है। ये देखिए ये वर्बीना देखिए फ्रेंड्स ये कितने अच्छे से अभी भी चल रहे हैं और लगता है कि अभी ये चलेंगे, जबकि मैंने इसे छोड़ दिया था कि अब लगता है कि ये जा रहे हैं, लेकिन ये है कि फिर दोबारा इसमें फ्लावरिंग हो गई है। और ये वाला वर्बीना तो देखिए अभी भी उतना ही फ्रेश है जैसे कि पहले ये था, और इसलिए ही मैं इसे हटाई नहीं हूँ। और इसके अलावा ये देखिए ये छोटा सा ये भी है, बहुत छोटे प्लांटर में है, लेकिन ये है कि ठीक दे रहा है फूल। और ये एलाइसम तो लगा हुआ था, ये अब जा रहे हैं। इसके अलावा ये डहेलिया का जो देखिए प्लांट है इसमें भी अभी भी देखिए ये कितने सुंदर फूल आ रहे हैं, इसलिए अभी हटाया नहीं है हमने। और ये विंका डायंथस में तो फ्रेंड्स अभी भी फ्लावरिंग हो रही है और ये पूरे साल रहने वाला पौधा है, लेकिन हाँ ये है कि फ्लावरिंग अब धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। फ्रेंड्स मेरे यहाँ देखिए अभी पिटूनिया भी चल ही रहे हैं, इसमें थोड़ा पानी सुबह शाम देना रहता है देख करके कि ये सूखने ना पाए, तो ये ठीक चल रहे हैं। देखिए इसके फूल अभी भी फ्रेश हैं, लेकिन यह है कि मैंने पिंचिंग करना इसे बंद कर दिया है कि अब इसमें सीड पॉट बनेंगे और पिंचिंग करते रहने से ये देखिए ये पूरे अभी भी हैं। हाँ, थोड़े लैगी लैगी से हो गए हैं क्योंकि अब इनका मौसम बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फिर भी ये अभी भी फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो ये ऐसे ही इनको छोड़ दिया है हमने। इसमें देखिए ये कितने स्पेंड फ्लावर हैं और अब एकदम बिल्कुल इसको छोड़ दिया है, ध्यान देना, बस पानी दे देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये नेस्ट्रेशियम एकदम बिल्कुल भी जा ही जा रहा है और इसके पत्ते भी छोटे हो गए हैं और थोड़ा सा कलर भी इसका डाउन हो रहा है, लेकिन यह है कि फूल अभी भी इसमें आ रहे हैं। और इसमें ही बड़े बड़े से एकदम मटर के दाने जैसे सीड पॉट बनते हैं, तो आप चाहें तो रख सकते हैं इन्हें। इस तरह के सीड पॉट देखिए बनते हैं, ये ऐसे इसमें सीड पॉट बनते हैं। ये अभी पके नहीं हैं, इन्हें अब छोड़ दूंगी ऐसे ही, तो ये पक के ऐसे नीचे गिर जाएंगे, ब्राउन ब्राउन कलर के हो जाएंगे, तब आप इनके सीड कलेक्ट कर लीजिएगा। ये डहेलिया में देखिए फ्रेंड्स अभी भी फ्लावरिंग हो रही है। ये दो दो फूल देखिए एकदम फ्रेश हैं और ये एक डाल थोड़ी नीचे हो गई है, ये देखिए ये वाले भी, और इसे मैं इधर कर देती हूँ। इसके साथ ही साथ ये देखिए गुड़हल में कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, ये थोड़ा सूख रहा है अब। ये जो ग्राउंड में मैंने गेंदे लगाए हुए थे वो हैं फ्रेंड्स। अब देखिए ये धीरे धीरे करके जा रहे हैं, इनका मौसम भी अब जा रहा है और अब ये जल्दी ही चले जाएंगे। देखिए ये जो खाली जगह आपको दिख रही है, यहाँ कुछ प्लांट ख़राब हो गए थे, इसे मैंने हटा दिया है और कुछ घास उगाई थी उसे भी निकाला है। तो ये ऐसा व्यू है। ये है कि अब धीरे धीरे ये गेंदे भी अब चले जाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स ये कलांचो में बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है अभी भी। और ये ऑरेंज कलर का देखिए कितना फ्रेश है कलर ये, और ये बाद में खिला है और ये लगभग एक महीने से ऐसे ही है और अभी भी इसमें लगता है कि और भी फ्लावरिंग होगी। और ये रेड वाला, और इसमें एक कटिंग मैंने लगा दी थी ये कोलियस की, देखिए ये लग गई है। तो कटिंग लगाने के लिए कोई टाइम नहीं है, आप जब भी आपको मौका मिले, जब भी आपको कटिंग मिले तो आप कटिंग लगाते रहिए और plants को प्रोपोगेट करते रहना चाहिए। और ये जरबेरा देखिए अभी भी इसमें पूरी अच्छी सी भर भर के फ्लावरिंग हो रही है, ये देखिए। अब हम आपको ले चलते हैं अन्य जो पौधे रखे हुए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सीड बनने के लिए मैंने रख दिया है ये पेंजी के पौधे, और यहाँ इनके सीड पॉड लगते हैं। ऐसे कुछ दिखाई नहीं दे रहे हैं, बन जाएंगे तो दिखाऊंगी। अब हम सब किचन गार्डन में आ गए हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने कुछ गमले हटा दिए हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा जगह नहीं थी तो, लेकिन ये है कि फ्लावरिंग देखिए इसमें अभी भी हो रही है, तो इसे इसीलिए मैंने इसे हटाया नहीं है। और ये गेंदे के जो फूल हैं देखिए कितने अच्छे इसमें अभी भी आ रहे हैं। और ये फिर वही गजानिया, और ये है डायंथस, ये भी गजानिया में भी देखिए आप कितनी अच्छी सी फ्लावरिंग हो रही है, बहुत प्यारे फूल आ रहे हैं, इसलिए मैंने इसे हटाया नहीं है। और थोड़ा सा इसे मई जून में बचा लिया जाए तो ये रह जाते हैं पूरे साल। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये पिटूनिया जो मैं बाद में ले आई थी उसमें अभी अभी भी फ्लावरिंग हो रही है। और ये जो मैंने अभी आपको लगाना दिखाया था, लक्ष्मण बूटी या मॉस रोज जिसे कहते हैं, वो है, अब यहाँ बढ़ रहे हैं। अब यहाँ किचन गार्डन में आई हूँ तो आपको ये दिखाती हूँ। ये देखिए, ये सब क्रिसेंथेमम के पौधे हैं जो मैंने अगले साल के लिए बचा के यहाँ रखे हुए हैं। ये एक आम का पेड़ है, आप देखिए, और इसी के नीचे मैं रख देती हूँ तो इसमें थोड़ी छाया भी रहती है और धूप भी मिलती रहती है जितनी ज़रूरत है। और पानी का नल भी है यहीं, यहीं इन्हें पानी भी दे देती हूँ। तो ये बहुत अच्छे से देखिए आप चल रहे हैं। यहाँ आई हूँ फ्रेंड्स तो किचन गार्डन की भी अपडेट आपको दे देती हूँ कि देखिए ये टमाटर छोटे-छोटे लग गए हैं। और ये जो देखिए ऐसे कटा-कटा सा दिखता है ना, ये कैल्शियम की कमी की वजह से होता है। और कैल्शियम की पूर्ति के लिए आप वो जो चूना पान की दुकान पे मिलता है उसको भी एक दो ग्राम घोल बना करके दे सकते हैं, वो भी वो मैं इसमें दूंगी। और ये देखिए, और इधर वाले में भी देखिए ये पूरे टमाटर लग रखे हैं। बहुत अच्छे तो नहीं है, लेकिन हाँ ये है कि दिख रहे हैं टमाटर हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक छोटा सा मिर्ची का पौधा है, शिमला मिर्च का पौधा है। तो इसमें देखिए छोटी सी शिमला मिर्च ये लगी हुई है। तो फ्रेंड्स ये सभी थी आज की अपडेट कि winter Plants अभी कैसे चल रहे हैं। और इसी के साथ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।